हेलो दोस्तों, अक्सर हम लोग अपने kitchen में उलझ के रह जाते हैं। कभी सब्ज़ी में तेल ज़्यादा हो जाता है, कभी नमक ज़्यादा हो जाता है, कभी मिर्च ज़्यादा हो जाता है और कभी बहुत सारे सामान ख़राब हो जाते हैं। तो आज मैं आप सभी को बताने वाली कुछ ऐसे ही अमेजिंग tricks और tips जिसे आप अपने kitchen में यूज़ करके kitchen से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए किचन टिप्स में आपको मैं बताने वाली हूँ सबसे पहले पनीर। जी हाँ, अक्सर हम लोग पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं। सब्ज़ी पनीर जो है सबसे पहले फ्राई करते हैं। फ्राई करके ऐसे ही हम लोग रख देते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारा जो पनीर है वो टाइट हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपकी आ, मैं जो बताने वाली हूँ वैसे आप अगर करोगे तो आपकी जो पनीर है पूरी तरह से सॉफ्ट रहेगा। तो सबसे पहले आप पनीर को फ्राई कर लें, डीप फ्राई कर लें और उसके बाद एक बॉल में पानी ले लें, नमक डाल दें और उसके बाद उस बॉल में पनीर को रख दें। इससे क्या होगा कि आपकी पनीर जो है पूरी तरह से सॉफ्ट रहेगा और बिल्कुल भी टाइट और हार्ड नहीं रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। देख सकते हो मैंने पानी पनीर को बॉल में रख दिया है। बताने वाली हूँ आप सभी को, जी हाँ, दूध के पतीला अक्सर हमारे यहाँ ऐसे देखे जाते हैं तो उसमें अक्सर उसे हम धो देते हैं। तो धोइए नहीं, आज इसमें मैं आपको बताऊंगी आटा गूँथ के। जी हाँ, आप इसमें आटा गूँथ लीजिए, आपके जो दूध के बर्तन हैं पूरी तरह से क्लीन हो जाएंगे और आपको मेहनत भी नहीं लगेगा इसे धोने के लिए, धोने में। तो देखिए मैं कैसे इसमें आटा गूँथ रही हूँ। अब मैं इसमें पानी डाल दी। फाइनली आप देख सकते हो मेरा आटा गूँथ के तैयार है और मेरा जो दूध का बर्तन है वो पूरी तरह से क्लीन हो गया है। आप लोग भी अपने kitchen में ये एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और ये बहुत ही अमेजिंग tricks है। अक्सर दोस्तों हम लोग प्याज काटते हैं और प्याज काटते वक्त आँख में आंसू आ, आ ही जाता है। तो आप आज मैं आपको बताने वाली हूँ, आप अपने kitchen में जब भी प्याज काटे तो आधा घंटा, जी हाँ, आधा घंटा पहले पानी में प्याज को रख दे, उसके बाद प्याज काटे, आपके आँख में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और ये tricks आप आजमा के देखना और फिर मुझे डीएम करना कि सच में मैंने बताया और मैं कर मैं अक्सर ऐसे ही करती हूँ। देखो, देख सकते हो मैं फाइनली अब मैं चॉप कर ली प्याज को और मेरा प्याज कट के रेडी हो गया है। ये देखो मेरा प्याज कट के रेडी हो गया है। अक्सर कोरोना का सीज़न चल रहा है और हाइजीन का ख्याल हम लोग बिल्कुल रखते हैं। गोभी जो है वो बहुत कहाँ कहाँ से आता है हमें पता भी नहीं रहता है। तो अक्सर ये गोभी के डंठल को मैं काट दे रही हूँ और देखो अब मैं धीरे धीरे इसे कट कर लूँगी बारी बारी से, आप देख रहे हो। और इसमें कीड़े भी रहते हैं तो बहुत ही सावधानी से गोभी की सब्ज़ी बनानी चाहिए हमें।
मैं बारी बारी से ये कर रही हूँ। देखो इसके ऊपर रगड़ जाता है, गंदा हो जाता है। अक्सर आप अपने kitchen में इसे छुरी से हटाते होंगे, तो मैं आज आपको बता रही हूँ, आप बिना छुरी के मदद से भी हटा सकते हो। फाइनली मेरा गोभी कट गया है और इसे मैं एक बॉल में गर्म पानी में 10 से 5 मिनट तक, देखिए मैं इसमें पानी डाल दी, नमक डाल दी, गोभी डाल दी और इसे 10 से 5 मिनट तक मैं इसे खौलाऊंगी और ये खुद ब खुद इसके जो आ, काले परत जमे हुए थे वो खुद ब खुद हट जाएगा। आप देख, आपको मैं दिखाऊंगी। और जो भी कीड़े हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे, कीड़े भी नहीं रहेंगे। और हाइजीन तो बहुत ही हेल्थ के लिए ज़रूरी है, इसका भी ख्याल आप रखिए। देखिए पूरी तरह से जो गंदगी था वो हट गया है और हमारा जो गोभी है वो पूरी तरह से साफ़ हो गया है। मैं आपको इसे वॉश करके दिखा देती हूँ। देख सकते हो यहाँ पे आप देखो, फाइनली मैंने गोभी को साफ़ कर लिया है, एकदम क्लीन हो गया है, कहीं भी आपको गंदा नहीं दिखेगा। और मैं अब इसके पानी भी आपको दिखा देती हूँ कितना गंदा पानी है, आप देख सकते हो। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये kitchen का अमेजिंग tricks? प्लीज़ डीएम करके बताना। आप लोगों को अच्छा लगे तो मैं नेक्स्ट टाइम फिर से kitchen के कुछ और tips लेकर ज़रूर आऊँगी आप सभी के सामने। तब तक के लिए बाय बाय।